हाँ जी, तो क्या हाल है आपके? मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। ये वीडियो हर उस बच्चे के लिए है जो भी बच्चा SSB का इंटरव्यू देने जा रहा है या देने जाने वाला है। Because आप मान के चलो इस बात को कि SSB में अगर आप जा रहे हैं तो आपके सामने सिचुएशन मेक और ब्रेक की है। अगर SSB क्लियर तो लाइफ इज टोटली डिफरेंट, और अगर नॉन रिकमेंड तो बैक टू जीरो। एंड कभी भी ऐसा ना हो जाए आपके साथ कि because of some documentation आप SSB से बाहर हो जाओ, because rules are very very strict. अगर आपने वो रूल्स फॉलो नहीं करे तो जी आपको पहले दिन ही दरवाजे से बाहर भेज देंगे कि चाचा आपकी जरूरत नहीं है, because you are non disciplined. तो मैं आज की इस वीडियो में हर एक चीज को डिटेल में बताऊं क्या क्या चीजें आपको लेके जानी है। जिस बच्चे के SSB बाद में आने वो भी आज से अपनी तैयारी शुरू कर सकता है ताकि सब कुछ उसके पास ऑलरेडी अवेलेबल हो। लेकिन उससे पहले मैं एक और बात बता दूं, SSB रिलेटेड सारी चीजें मैं डालता हूं अपने LWS SSB का हमने यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है, LWS SSB interview, 6000 subscriber भी अपने हो चुके हैं। यहाँ पे सारा जो SSB रिलेटेड कंटेंट है मैं यहाँ डालता हूँ, because the reason is कि एक जगह पे सब चीजें डालूंगा तो बहुत ज्यादा होच-पोच हो जाता है, तो इसलिए मैंने अलग-अलग अब थोड़ी सी ब्रांचेज अपनी खोल ली है बेसिकली। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो do subscribe LWS SSB, और बहुत रिजल्ट्स भी आ रहे हैं भाई, ठीक है, तो बस सब्सक्राइब करना इसको, that would be appreciated. चलो अब मैं बात करता हूं, देखो ये ना मैंने कोलअप लेटर लिया है। कोलअप इंस्ट्रक्शंस बेसिकली हर SSB की अलग होती है। फॉर that matter अभी मैंने इलाहाबाद का लिया है, हर एक SSB की अलग अलग होती है। तो जहां भी आप जिस भी SSB में जा रहे हैं प्लीज उसी का कोलअप इंस्ट्रक्शन ढंग से पढ़े, because कुछ कुछ चेंजेस, छोटे चेंजेस मगर मोटे चेंजेस। मैं इसको बताता हूं कैसे आप समझ भी जाओगे इस चीज को। देखो जी, ये आपको पढ़ना है, ठीक है, एंड हार्ड कॉपी की नीड नहीं है, कभी हार्ड कॉपी लेके जाओ वहां पे। सबसे पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेट करेंगे, चाचा जी मुबारक हो, आपने इतने लोगों को क्रॉस करके सेकंड स्टेज पर आ गए हो, SSB आप जा रहे हो। सबसे पहले आपको कहां पे रिपोर्ट करना है, या तो आप डायरेक्ट सेंटर जा सकते हो, वरना रेलवे स्टेशन से भी प्रॉपर प्रावधान है कि पांच पंद्रह के पांच पंद्रह का टाइम होता है, डेली बस सर्विस है जो रेलवे स्टेशन से सिलेक्शन सेंटर जाती है। ये हर सेंटर का अलग होता है, कंप्लीट सेंटर का एड्रेस भी you can directly report there, वरना बस से आप जा सकते हो। और हर सेंटर की ये रिपोर्टिंग की जो लोकेशन है ये अलग है भाई, तो प्लीज अपने सेंटर का देखना, ठीक है। कोविड नाइनटीन से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट, या तो आपके पास डबल डोज की सर्टिफिकेट हो कि आपने डबल वैक्सीनेशन लगवा रखी है, डबल डोज, या अगर वो नहीं है चाचा तो आपको आरटीपीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट लेके जानी पड़ेगी, that is a must, नहीं तो बाय बाय। एक और बात बताऊं, यहाँ पे उन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर आपको सिम्टम्स मिले कोरोना के तो आपको वापस भेज देंगे। Don't take it take it lightly, because मैं पर्सनली जानता हूं, एक अपना बच्चा था, ऑफलाइन का ही था बच्चा, अपने SSB का रिकमेंड भी हो गया, उसके बैच में बच्चा था एक, वो बच्चा थर्ड डे वापस गया। क्यों? क्योंकि उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गई। अब उस बच्चे की हालत सोच के देखो, वो ना तो फ्रेशर कह सकता है अपने आप को बिकॉज वो स्क्रीनिंग हो गया है, ना ही कॉन्फ्रेंस आउट कह सकता है बिकॉज वो वहां तक पहुंचा ही नहीं है। तो अगर ऐसी कोई भी सिचुएशन है तो प्लीज SSB जाने से पहले थोड़ा सा अपना ध्यान रखो, एक्स्ट्रा केयरफुल हो जाओ ना, थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयरफुल होने में नुकसान क्या है, ऐसी कुछ दिक्कतें ना आ जाए। They are very serious on this, तो प्लीज मेक श्योर दिस। इसके अलावा सारी डॉक्यूमेंट सबके पास होने चाहिए, वरना सीधा मामला कैंसिलेशन का है। They will, your candidature would be cancel, clearly mention है। उन डॉक्यूमेंट्स पे मैं बात करने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो आपको लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो लेके जानी है जो कि लाइट बैकग्राउंड में हो, प्रेफर करना, अगर व्हाइट बैकग्राउंड में हो तो बहुत ही बेहतरीन रहेगी। वो लेटेस्ट लेके जाना, पुरानी मतलब ये मत करना पहले आपकी दाढ़ी नहीं थी अब दाढ़ी है या vice versa, not acceptable. Latest photo होनी चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो, ठीक है जी, ओके। इन्होंने तो लिखा हुआ है कि एक वीक पहले करो, ठीक है जी, और ये डिस्क्वालिफिकेशन है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद इसके अलावा कहता है कि इनफ कपड़े लेके आना आप, ताकि आप दो वीक का स्टे कर सको। दो वीक क्यों कह रहे हैं, अगर आप रिकमेंड हो गए तो उसके बाद आप मेडिकल वेडिकल नहीं कराओगे, उसके लिए सब चाहिए होता है, ठीक है, पर्सनल फेस मास्क ये सब। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, नो रिस्क सर्टिफिकेट। भाई साहब एक कोविड नाइनटीन का नो रिस्क सर्टिफिकेट आपको रिसेप्शन के टाइम पे ही दे देना है। अपेंडिक्स ए अटैच है, उस मतलब इसी उसमें लिखा होता है, आपको वो देना पड़ेगा, ठीक है, बिकॉज आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप खुद लोगे। अगर आपने अगर आपने क्लेम करना है, बिकॉज आप सबको पता है कि एसी थ्री टीयर मतलब ट्रेन की जर्नी का आपको फेयर वापस मिलता है, चाहे प्राइवेट जेट से जाओ, चाहे आप एरोप्लेन से जाओ, किससे से जाओ, लेकिन पैसा आपको इसी के इक्विवेलेंट मिलेगा, ठीक है। डूज एंड डोंट्स है, पूरा ये कोरोना रिलेटेड है, आप इसको अच्छे से पढ़ लेना, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं उस पर आ जाता हूँ, दैट इज डॉक्यूमेंट्स. डॉक्यूमेंट्स आपको आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लेके जानी है और एक ओरिजिनल भी लेके जानी है। मैट्रिकुलेशन पासिंग सर्टिफिकेट जो आपकी टेंथ की वो है ना, टेंथ की सर्टिफिकेट आपके बेसिकली नाम मैच करने के लिए होती है। अगर आपके नाम में कुछ चेंजेस हैं तो भाई साहब आपको इशू फेस होंगे, एक प्रॉपर उसका अलग से एफिडेविट वगैरह होता है। लेकिन अगर आपके नाम सेम है तो उसका प्रूफ तो दिखाओगे ना, तो वो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट होती है एक ओरिजिनल और एक आपकी बेसिकली फोटोकॉपी जिसमें आपको, जिसको आप सेल्फ अटेस्ट करोगे, ठीक है, ये आपको लेके जानी है। ट्वेल्थ क्लास की marksheet and twelfth passing certificate आपको लेके जाना है। बाई चांस अगर आप ट्वेल्थ अपीयरिंग हो या फिर आपने उसको सबमिट कर रखा है तो उसका एक अलग से एनेक्सर है जिसको आप फिल करके लेके जाओगे। ट्वेल्थ अपीयरिंग बच्चा जा सकता है, उसके पास मार्कशीट नहीं है, लेकिन उसको प्रॉपर एक एनेक्सर फिल करके देना पड़ेगा कि आफ्टर रिजल्ट डिक्लेरेशन आप उसको सबमिट कर देंगे, ये करना पड़ेगा, इसमें कोई यू हैव नो ऑप्शन, ठीक है। देखो ये लिखा हुआ है इनफैक्ट जो जो बच्चा हायर स्टडीज के लिए सपोज उसने मार्कशीट वगैरह सबमिट कर दी है तो अपेंडिक्स बी में जो दे रखा है वो उसको फिल करके लेके आना है। जो ट्वेल्थ अपीयरिंग है तो अपेंडिक्स डी दे रखा है वो उसको फिल करके आना है। रिस्क सर्टिफिकेट अपेंडिक्स ई में दे रखा है वो उसको लेकर आना है। अच्छा, अगर आपके पास आ, आ, क्या नाम है, मतलब एक ही कि आपकी कोई डुप्लीकेट आईडी नहीं है, रजिस्ट्रेशन वगैरह, इसका भी सर्टिफिकेट आपको प्रॉपर वहां पे सबमिट करना पड़ता है।
सारे सर्टिफिकेट आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं। वेरिफिकेशन के बाद सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको वापस दे दिए जाएंगे। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, आपके पास Aadhaar card, voter ID card, PAN card, इनके इनमें से कुछ भी हो, या ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी हो, या आपको ओरिजिनल वहाँ पे लेके जाना है, आपके आइडेंटिटी का प्रूफ है ये। अगर आपने इससे पहले SSB दे रखा है तो उसका भी प्रॉपर एक फॉर्मेट है एनेक्सर जी, जो आपको प्रॉपर डिक्लेयर कर रख, करना है कि मैंने ये वाला SSB दिया था और उसमें क्या स्टेटस था, ठीक है। एक अंडरटेकिंग आपकी वो भी देनी पड़ेगी। डेट ऑफ बर्थ जो आपने लिखा था एग्जैक्टली वही होना चाहिए, उससे कुछ भी चेंज होगा तो आप सीधा डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, कोई चेंज उसमें आप नहीं कर सकते, नॉट एक्सेप्टेबल। बिकॉज जब आप फॉर्म भरते हो तभी वो क्लियरली बोल देते हैं उसमें कुछ चेंजेस है तो वो आप चेंज कर सकते हो, बट आ, मतलब गलत एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है। ये भी लिखा हुआ जो बच्चा भी जिसने क्वालिफाई नहीं करा है ट्वेल्थ, तो उसके लिए भी प्रॉपर बताया मैंने, एनेक्सर भरना पड़ता है। अगर आपके बॉडी पे परमानेंट टैटू है एंड वो परमिसिबल नहीं है तो चाचा जी सीधा सीधा रिजेक्शन है। तो अगर आप अभी छोटे हो तो प्लीज इस बात का ध्यान रखें कोई परमानेंट टैटू ना खिंचवाए, बिकॉज नॉर्मली जो टैटू अलाउड है वो ट्राइबल वगैरह कम्युनिटी के अलाउड है, ठीक है। प्रॉपर उसको भी डिक्लेरेशन आपको देनी पड़ेगी कि कैसे आप उसको मतलब है, आपका प्रॉपर डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। ये चीज़ें हैं आपको, और बाकी तो इन जनरल है, पूरा आपका प्रोसेस है। इस कॉल अप लेटर को आपको ध्यान से पढ़ना है बेसिकली, ठीक है। मेडिकल एग्जामिनेशन उसके बाद होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्ट्रक्शन है, वो सब तो चीज़ें हैं कि आ, क्या क्या सर, वो सब तो लिखा हुआ है, ठीक है। कपड़ों का भी लिखा हुआ है कि कौन कौन से कपड़े आपको लेके जाने हैं। द पॉइंट इज जो आपका एनेक्सर लेटर आएगा, ये बेसिक मैंने आपको बता दिया, जो जो डॉक्यूमेंटेशन आपको लेके जानी है, हर चीज के अनेक्सर नीचे पीडीएफ में कॉल अप लेटर के साथ मतलब अटैच होते हैं। उसका कोई मतलब प्रिंट आउट वैसे नहीं निकालना, बट जो जो अनेक्सर आपको अपने लिए फॉलो करने हैं उसका जरूर निकालना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी, सबसे इंपॉर्टेंट होगा कि आपको ये पता हो कि कौन कौन से अनेक्सर आपके लिए है, और उसको आप देख लो कि हाँ वो चीज आपके पास है या नहीं है, नहीं है तो उसके लिए क्या करना है, सब कुछ इसमें लिख के दिया हुआ है। कुछ और किसी और टाइप की क्वेरी आपको लगता है कि सर वो मुझे आप बता दो तो मैं उसका आंसर दे दूंगा, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम आप शेयर करना सारे यारों दोस्तों के पास, ताकि सबके पास एक बेसिक इन्फॉर्मेशन तो हो कि उनको कैसे जाना है। कोई और एडवांसमेंट होगी, थारा भाई सुमित थारे लिए बैठा है, तुमको टेंशन मत लो, ठीक है जी। चलो फिर इतना ही था आज के लिए। जय हिंद, जय भारत।